नमस्कार नियोश रुभांगी गुपता सुआगर टैप का स्वेटी नियूज में आई ये रज़ा डालते हैं समय विछ मुख के समचार उबर शनिवार से हो रही तेस बारिश के कारण जन जीवन हुआ बाधित रेल्वे यात्रों पर भी हुआ असर देके रेपोट महराश की राज़ानी मुंबई में पिछले दो दिनों से भारी बारिश जारी है लगतार हो रही बारिश से पूरा शहर एक बार फेल चल भराव जेल रहा है सड़के ओवरबर से लेकर कॉम्पलेक्स परिसुरों में भी पानी भर गया है आशंका जताएं जारी है कि सोमवार को भी बारिश इसी तरह से जारी रह सकती है भारी बारिश के कारण ट्रेनों और यातयात पर भी असर पड़ रहा है मौसम विभाग के मुताबिक सोमवार सुभा साड़े आठ बजे तक 24 घंडों में कॉलाबा में 17.6 mm बारिश रिकॉर्ड की गई जो इस सीजन की सबसे अधिक है उधर दहाणू में सुभा साड़े पांच बजे तक 308 mm बारिश रिकॉर्ड की गई विभाग के मुताबिक सोमवार शाम को बारिश की तेज होने के संभावना है साथ ही अगले 24 से 48 घंडों में ये और भिभारी हो सकती है एक और जहां सडको पर भानी भरा होने से यातायाद बातित है वही रेलवें स्काइवाक्स पर भी जल भराव होने के कारण दफ्तर कॉलेज जाने वाले लोगों को काफी परिशानी का सामना करना पड़ रहा है कुल्डा, ठाने, अंधेरी, सायन, माटुंगा, धारवी, भिवंडी और कल्यान में सरको पर बार जैसी सिती हो गई है लोगों को घर में रहने की सला दी जा रही है बेस्ट बसों के रास्ते बदले गए और कुछ बसे भी बंद की गई भारी बारिश के कारण ट्रेनों की गती धीमी हो गई है पच्चमी रेल्वे ने बताया कि नाला सोपारा में ट्रैक्स पर 180 मिलिमीटर तक पानी होने के कारण उस पर ट्राफिक रूप दिया गया है इस से सबर्बन लाइस पर 16 मिनट तक दे रही है बाकी लाइन्स पर ट्रेने कम गती से चलाई जा रही है सेंटर रेल्वे बादित तो नहीं है लेकिन ठाने और कलवा के वीज ट्रेन ट्रैक्स पर आठ इंस तक पानी भरा होने के कारण ट्रेनों की गती धीमी हो गई है कोई परेशानी ना हो इसलिए सीनियर अधिकारी खोज स्टेशन और पतनाथ है सबसे पहले SBT नियूस की टीम पहुची और बाढ़ गरस तिलाकों में कलवा, रेलवे सानक पर, रेल पत्रियों पर पानी भरा हैं जिसके कारण रेल परवासियों को परिशानी हो रही है ठाने कलवा, कल्यान, उलास नगर, रेल पत्रियों पानी के नीचे दप गई है ठाने के जंबावली नाका बजार में जेल भराव हुआं ठाने मुनसिपल का दावा फेल है उन्होंने कहा था कि इस बरसाद में पानी नहीं भरेगा कल्यान में जगा जगा वाटर लॉकिंग हो गई हैं संपूर्जन जीवन पानी से बदित हो गया है कल्यान डोमी वली महानगर पालिका में रेस्क्यू स्कॉर्ट की मदद से भी नहीं पहुच पा रहे बादितों के पास मुंबई में 48 घंडों में भारिय बारिश के संबावना है हर जगा रेल्वे ट्रैक पर पानी भर गया है सानिय तीनों मार्ग देर से चल रही है यदि ऐसी ही बारिश होती रही तो ट्रेने बंद रह सकती है अरे यह मनी जानी जा रहे दे यह मनी यह मनी बार बार, बार, बार! क्षे पर थाया जा रचता है रहांते पासी जा रहांते इंग मौ जा इंग एड मौ थां ओपर पर सूघरों यृ अ मौ धना रहांते यृ व रुग अ मौ ला अ ऐगाब इंगो थांते kayak 다음 is less हुआ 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 है पूर्फपती के पैसे चुरा कर बेटी का जनम दी मना रही दी बर्दे पर पहुँच कर पुलिस ने किया महीला डॉक्टर को गिरफतार देखे रिपोन नवी मुंबाई पुलिस ने एक महेला फीजो थेरेपिस्ट को गिरफतार किया है आरोप है कि फीजो थेरेपिस्ट ने अपने पूर पती के घर से 55 लाख रुपे चुराए इन चोरी के रुपों से वे अपनी बेटी का सात्वा जनम दिन मना रही थी मौल में चल रही पार्टी के बीच पहुची पुलिस ने उसे गिरफतार कर लिया वशी पुलिस ने बताया कि महिला का पती मर्शर नेवी में अधिकारी है दोनों के बीच विवाद चल रहा है पती का आरोप है कि उसकी पतनी का किसी विवसाई के साथ संबंध है महिला के पती ने अपनी पतनी के खिलाफ F.I.R. दर्स करवाई थी उसने आरोप लगाया था कि उसकी पतनी ने सहीयोकी के साथ मिलकर उसके साथ आपरकर्तिक दुराचार किया है इस घटना का दोनों ने वीडियो भी बनाया महिला के पती ने ये वीडियो और तस्वीरे किसी तरह से पतनी के मुबायल से निकाल ली और सबूतों को एक साथ कोर्ट में मामला दर्स किया शिकायत में कहा गया कि महिला पती को तलाक नहीं देना चाहती है उसने कहा कि अगर वह उसके साथ जबदस्ती से तलाक लेगा तो गए उसके बच्चों को मार कर आत्मत्या कर लेगी और उसे फसादी की उसके बाद महिला अपने पती को छोड़ कर उत्तर परदेश चली गई पती का आरोप है कि फ्लैट छोड़ने से पहले वैखर से 55 लाक रुपे की जुएलरी और रुपे चुरा कर चली गई S.I.E. सरीता मुसाले ने बताया कि ठाने सेशन कोट ने महिला को अंतरीम जमानत खारिश कर दी है जिसके बाद उसे गिरफतार करके नियाए खिरासत में जेल भीज दिया गया है 10 ग्राम कोकीन के कबजे के लिए ठाने विरोधी विरुपन सेल दुआरा दो दवायों के पैडलोरों को गिरफतार करने के एक दिन बाद आरोपी ने एक नाइम खान टाम का खुलासा किया जो अंटरवल डॉन दाउद इबराहिम के गिरहों का सदस्य बनता है इसने पुलिस ने शुकरवार को बरूर नगर गोरे गाउं में नेम खान के घर पर हमला किया और एके 56 राइफल, 95 लाइब बुलिट, 9 मीमी पिस्तॉल को और दो पत्र का जब्द की दाउद के सहयोगी के साथ बिल्डरों समित अन्य उच प्रोफाइल वाले लोगों के नाम भी इसमें शामिल थे पुलिस को संदे है कि हमले के दौरान जब्द किये गए हत्यारों को 1993 के बन्विस फोटो के संबन में छोटा शकील दौरा आपूर्ती की जा सकती है ठाणे पुलिस आयोग परमपीर सिंग ने कहा कि पूसाच के दौरान दवाईयों के पेडलर ने नेम खान के नाम खुलासा किया है इसके बाद हमने खान के घर पर चापा मारा और सभी हत्यारों को जब्त किया हम अन्य लोगों को भी फोन करेंगे जिनके नाम पर सवाल पूछने के दौरान आय थी नाइम की पत्नी ने 35 वर्षिय यासमीन खान को भी अब गिरफतार कर लिया गया है 2016 में पूर्व दाउत इबराहिम गिरो सदसे इकबाल आटरवाला की हत्या की साज़ श्रचने के लिए नाइम को चार अन्य लोगों के साथ गिरफतार किया गया है पूलिस ने कहा है कि आटरवाला को मारने का निर्दे शकील ने दिया था नाइम वर्तमान में ठाने जेल में दर्ज है नाइम का नाम खुलासा करने वाले दो ड्रग बैडलर 47 वर्षे जहित कश्मीरी, 47 संजेश्रोफ, 47 को ठाने IC को टिप ओफ मिलने के बाद गुरवार को गिरफतार किया गया था कीवे रॉबडी में मुंबई और ठाने से दवाईया बेचने के लिए आया था कोकीन और मुबाइल फोन के 10 ग्राम सामुहिक रूप से रुपए 1.5 लाग के लायक थी उनको जब्त कर लिया गया था IPC के प्रवधानों और राबोडी पुलिस टेशन के साथ NDPS अधिनियम के तहट मामला दर्स किया गया था कश्मीरी, श्रॉफ, यास्मीन और 11 जुलाई तक पुलिस हिरासत में भेज दिया गया है और ये किस वक्ति कुछ खास खबरे मेरे आनी शुभागी गुपता के साथ देखते रहें SBT News धन्यवाद